नमस्ते प्यारे दोस्तों स्वागत है आप अपने इस प्यारे चैनल हैंपिंग विल में दोस्तों क्या आप एक घर बनाना चाहते है उसके लिए क्या आप एक home loan की तलाश में है अच्छा सा home loan तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि आप अपने लिए एक home loan का अच्छा का सा plan कैसे बना सकते हैं दोस्तो मैं ऐसे बहुत सारे लोगों को जानता हूँ और personally देखा भी है जो कि randomly home loan ले जाते हैं उसके बाद जब EMI payment करने की time आती है तब उनमें बहुत सारे दिक्कत होती है तो दोस्तो एक home loan लेने के लिए एक proper planning की जरूरत होती है तो आज के इस वीडियो में हम उस planning के बाद करेंगे तो दोस्तो सबसे पहले हम चलेंगे दोस्तो हम यहाँ पे home loan की EMI calculator पर दोस्तो यह आपको google में आराम से मिल जाएगा आपको बस google open करना है जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं मैं google open कर रहा हूँ google open के बाद करने के बाद आपको home loan EMI calculator डाल देना है दोस्तो यहाँ पे आपको बहुत सारे link मिल जाएगे SDFC का, SBI का, Grow का ऐसे बहुत सारे link मिल जाएगा आप अपने इसाब से कोई भी link क्लिक कर सकते हैं यहाँ पे मैंने पहले वाले में क्लिक किया है home loan EMI calculator के उपर तो यह SDFC का आ गया है आप किसी भी bank का use कर सकते हैं दोस्तो यहाँ पे हम आज calculate करने वाले हैं 30 लाख रुपय तक का तो यहाँ पे मैंने loan amount में 30 लाख डाल दिया है loan का tenure हम 30 साल से धीरे धीरे reduce करके calculate करेंगे 30 साल, 25 साल, 20 साल, 15 साल तो यहाँ पे मैंने पहले 30 साल का लिया है अभी के लिए जो rate of interest है जो दोस्तो वो 8.5% चल रहा है तो इस हिसाब से अगर हम इसका calculate करते हैं दोस्तो तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी monthly जो EMI आती है वो लगबग 30,000 रुपय आती है दोस्तो यानि कि अगर आप 30,000 का loan लेते हैं 30 साल के लिए तो आपकी EMI 30,000 रुपय आ जाता है दोस्तो तो यह तो आपको पता चलगा EMI तो दोस्तो 23,000 की EMI के लिए आपका minimum salary या फिर minimum monthly income कितना होना चाहिए वो थोड़ा हम देखेंगे दोस्तो अभी तो दोस्तो इसके लिए हम जाएंगे calculator के उपर क्यों calculator पे हम calculator open कर लिए तो यह मारा जाता है या फिर यह standard practice है कि आपकी जो monthly EMI है वो आपकी salary के 40% से ज्यादा नहीं होनी चाहिए तो यहां पर अगर हम आपकी salary calculate करेंगे इस EMI पर तो आपको मिलता है आपके EMI आता है दोस्तो 23,000 रुपया तो यहां पर अगर आप इसका लेंगे तो यहां पर अगर हम दोस्तो 0.4 डिवाइड कर देंगे तो यह आ जाएगा दोस्तो आपकी salary 57,500 यानि कि आपको 30,000 रु होनी चाहिए तो दोस्तो इसका अगर हम थोड़ा सा tenure घटा लें तो दोस्तो क्या होगा देखते हैं दोस्तो इसको अगर हम 30 साल के जगा पर 25 साल कर देते हैं तो देखिए loan का EMI बढ़के 24,157 हो गया तो इसके हिसाब से अगर हम calculate करते हैं तो पहले मैं इसको clear कर देता हू तो आसानी होगे calculation करने के लिए so 24,000 सबसे easy तरीका है दोस्तो divided by 0.4 कर दीजे जो भी आपकी EMI आएगी उसके divided by 0.4 कर दीजे आपके salary आजाएगा 60,000 तो अगर आप 30,000,000 रुपय तक का loan लेना चाहते हैं 25 साल के लिए तो आपकी जो salary है या आपकी जो मंदली income है वो कम से कम 60,000 होने चाहिए ताकि आपको आने वाले future में कोई भी परिशानी ना हो तो इस तरह से आप calculate कर सकते हैं दोस्तो मैं आपको और एक बार करके दिखा देता हूँ देखे यहाँ पर इसका अगर मैं 10 यूर को 25 से घटा के 20 कर देता हूँ दोस्तो तो यह आ गया दोस्तो salary calculate कर सकते हैं तो कितना salary पर आपको कितना home loan आपको लेना चाहिए दोस्तो तो दोस्तो इस तरह से अगर आप calculate करेंगे तो आपको home loan की EMI चुकाने में कोई भी problem नहीं होगी इसके साथ साथ कौर और बाते भी ऐसी होते हैं जो आपको ध्यान रखना जरूरी है बहुत जरू कुछ ऐसा situation आ गया जिसकी वजह से आपको job चली जैसे कि corona वगरा का situation आ गया कुछ depression आ गया तो आपको एक नया job ढूनने में आपको चार से महने का time लग जाएगा तो उस case में आपको एक आपका backup amount ready होना चाहिए दोस्तो ताकि उस time में आपका जो EMI होए वो default ना हो तो माल लिजे हम easy calculation के हिसाब से इसको पकल लेते हैं दोस्तो 25,000 तो माल लिजे आप 25,000 रुपए का EMI दे रहे हैं तो आप जब loan apply करें आपके हाथ में कम से कम 6 महिने कम से कम 6 महिने का दोस्तो आपका होना चाहिए backup तो दोस्तो 25,000 रुपए को अगर हम 6 से multiply करते हैं तो हो जाता ह है दोस्तो आपको मिलता है डेल लाक रुपए तो यह डेल लाक रुपए को आप क्या करेंगे bank में FD कर सकते हैं या फिर किछे mutual fund में invest कर सकते हैं तो ताकि अगर in case आपकी कोई भी problem आता है picture में देखिया है दोस्तो यह जो loan ले रहे हैं आप 15, 20, 30 साल के लिए loan रहे है तो इस time में कुछ भी हो सकता है हम ऐसे बोल नहीं सकते तो नया job या फिर कुछ भी नया करने में कम से कम आपको 6-8 महीन लग जाएगी तो उस time के लिए आपका home loan default ना हो इसके लिए आपको यह पैसा अपने पास FD या फिर mutual fund के तोर में सुरक्षित रखना चाहिए दोस्तो त इस साब से आप आराम से आपकी salary case आप से loan calculate कर सकते हैं तो तीस लाग के जगा पे आप कोई भी amount जैसे की 40 लाग 50 लाग 20 लाग 15 लाग जितना भी लेना चाहते हैं उसी साब से आप इसमें डाल सकते हैं माल लिए दोस्तो इसको मैं थोड़ा सा change करके 20 कर देता हूं दोस्तो 20 लाग रुपे कर तक का लोन अगर आप लेना चाहते हैं तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपकी EMI आती है 17,356, 17,355 इसका round figure करके 17,000 कर देते हैं और उसमें से अगर दोस्तो हम 0.4 का divide कर देते हैं तो आपकी approximate salary थोड़ा सा गलत हो गया दोस्तों तलकुलेशन अगर फिर कर लेते हैं 17,000 आपकी EMI है divided by 0.4 तो आ जाता है दोस्तो 42,500 आपकी salary है दोस्तों कम से कम इतना होना चाहिए तो दोस्तों आशा करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा इस तरह के important जान कर दे के लिए हमेरे वीडियो को subscribe करें और हमेरे वीडियो क लाइब करें आपके देन मंगल मैं हो धन्यवाद दोस्तों